नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है प्रिया टोप कीचन में तो इस गर्मी के मौसम में इतने थंडे थंडे से अगर आम की लसी मिल जाये तो बस मजा आ जाये तो चलिए दोस्तो इस आम की लसी को बनाना सुरू करते हैं जिसे बनाना बहुत तीजी है तो चलिए सुरू करते हैं सबसे पहले हमने यहां पे मुमफली के दाने को भिगो कर रख दिया था तीन से चार गुंटा पहले एक छोटे कटोरी से तो देखिए इसके जो उपर की छिलके हैं वो बहुत ही इजली निकल जाएंगे अगर आप इन्हें भिगो देंगे तो अगर आप पिस्ता बदाम भी लेना चाते हैं तो इसी तरीके से पिस्ता बदाम के भी छिलके उतार कर और उसकी भी लसी सेम प्रोसेस में बना सकते हैं चाहे तो इसी तरीके से काजु की भी बना सकते हैं तो यहाँ पर हमने दो आम लिये हैं अब देख सकते हैं इन्हें भी हमने धो लिया है तो इसी से हम लसी को बनाएंगे तो चलिए सबसे पहले मुमफली के चिलके को उतार लेते हैं यहाँ पर हमने मुमफली के चिलके को उतार लिया है अब इन्हें रख देते हैं साइड में एक दूसरे बॉल में हम इन आम को रख लेते हैं और इनके उपर के जो चिलके हैं उन्हें हम छीलन की हेल्फ से छील लेते हैं, तो बहुत इजली ही निकल जाते, आम बहुत ही अक्दम गल गल़ा टाइप के नहीं होना तो देख सकते हैं दोस्तों आम को हमने कट कर लिया है यहां पर हमने ले लिया है मिक्सर ग्राइंडर और उसमें जो मुमफली को छिल के रखे हुए थे उसे डाल देंगे शाथी में डालेंगे दो चम्मज पानी और इसका फाइन सा पेस्ट बना लेंगे तो देख सकते हैं दोस्तों हमने मुमफली के पेस्ट बना लिया है अब हम इसमें डाल देंगे जो आम को कट करके रखे हुए थे उसे साथी में डाल देंगे दो चम्मज सक्कर और चलिए अब हम इन्हें पीस लेते हैं और इन्हें सर्व करेंगे तो देख सकते हैं दोस्तों हम की लसी बनके तयार है यकीन मानिए दोस्तों इस तरीके से गर्मियों के दिन में आम की लसी पीएंगे तो इसम तरो ताजा महसूस करेंगे उपर से हम इसमें जो मुंफली के दाने होते हैं उन्हें छोटे छोटे से पीसे में कट कर लिया और गानी सिंग कर लेते हैं तो कैसी लगी दोस्तों आपको यह आम की लसी हमें कमेंट करके जरूर बताईएगा और अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक किये बिना बिलकुल मैं चाहिएगा अगर आप मेरी वीडियो पर पहली बार आए है तो प्लीज इसे स्क्राइब करिएगा दोस्तों बाई बाई थैंक यू